दो सौ रुपये की फीस में बीपीएससी टॉप कराते हैं। पटना वाले खान सर मेरे मन को छू जाते हैं। पटना वाले खान सर मेरे मन को छू जाते हैं। इस कलयुग में सतयुग का, इस कलयुग में सतयुग का दर्शन उनमें हम पाते हैं। पटना वाले खान सर मेरे मन को छू जाते हैं। पटना वाले खान सर। 107 करोड़ का ऑफर, 107 करोड़ का ऑफर भला कौन ठुकराता है? बर्तन मांजने वाली को, बालू ढोने वाले को मुफ्त में कौन पढ़ाता है? प्रधानमंत्री कार्यालय में भी रहे आपको।
अच्छा, प्रधानमंत्री कार्यालय में रहे हैं?
जी हाँ, हम हम प्रधानमंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार के साथ में थे।
क्या करते थे वहां पे? अच्छा अच्छा।
जो जब कलाम साहब राष्ट्रपति बने तो वो जिस पद से गए वहाँ पे राष्ट्रपति बने, और वो पद जो हासिल किए डॉक्टर आर चिदम्बरम साहब, उनके साथ हमको उनका सानिध्य प्राप्त हुआ मेरे को, दो साल तक हम उनके साथ रहे।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ।
उनके लिए खान सर काल हैं जो शिक्षा के दलाल हैं। बम फेंको या ट्रोल करो, बम फेंको या ट्रोल करो, खान सर बेमिसाल हैं। अपना घर दुश्मन भी, दुश्मन भी उनके नाम से ही, दुश्मन भी उनके नाम से ही अपने घर का खर्च चलाते हैं। पटना वाले खान सर मेरे मन को छू जाते हैं। मुझे नहीं चाहिए वैसा प्यार, बिकते हैं जो बीच बाजार, सुख में तो अमृत बन रहते, दुख में बन जाते विषधार।
हाँ
तो जो आजकल का समाज है, जैसा जिस प्रकार की बातें हो रही हैं, चाहे जैसा लोगों की भूमिका है, तो इस प्रकार की मैंने जो अध्ययन किया उसको मैंने इसमें अपने।
हम्म हम्म। प्रधानमंत्री के जो प्राइवेट सेक्रेटरी हैं राजीव टोपनो जी, उन्होंने उनको पत्र भेजा है। हाँ।
हे प्रभु ये तेरी कैसी दुनिया, कैसे ये दुनिया वाले हैं, रंग रूप से भोले भाले दिल के बड़े ही काले हैं, है ना।
हाँ हाँ
उसके बाद लिखा कि घर भी छूटा गांव भी छूटा, घर भी छूटा गांव भी छूटा, छूटा अपना देश रे, पैसे खातिर ओ राही क्यों भटके तू परदेश रे, है ना।
हाँ। हाँ। खान सर कपिल शर्मा के शो में जाते हैं और उसके बाद खान सर का एक वीडियो जबरदस्त वायरल होता है। हमने वो वीडियो किया था और लगभग 19 मिलियन लोगों ने उस वीडियो को देखा था। खान सर कहते हैं कि एक छोटी बच्ची आती है और कहती है कि मेरे शाम का क्लास आप सुबह में कर दीजिए। खान सर उसको कहते हैं कि देखो ये मुमकिन नहीं है। और उसके बाद वो बच्ची कहती है कि सर हम पढ़ नहीं पाएंगे क्योंकि शाम में हमको बर्तन मांजने जाना होता है। और उसके बाद हमको एक साहब दिखे, साहब का नाम अनुपम है और आप इनके गेटअप से समझ सकते हैं कि ये पूर्व सैनिक है। सिवान के रहने वाले अनुपम जी अब सेना से रिटायर हो चुके हैं, लेकिन कविता का पाठ करते हैं और वो शानदार जो कविता लिखते हैं जिसको आप सुनेंगे तो आपको मजा आ जाएगा। आज हमारे दफ्तर साहब आए तो हमने सोचा कि चलिए एक पूर्व सैनिक की आवाज को आप तक पहुंचाई जाए और आपको भी सुनकर लगेगा कि हाँ, पूर्व सैनिक के पास दिमाग, बल और उसके बाद लिखने की ताकत भी थी। बाकी अनुपम जी का बहुत शुक्रिया कि आप आए और हम चाहते हैं कि बात हम लोग बाद में करेंगे, पहले खान सर का कविता ही सुना दिया जाए लोगों को।
जी जी। सबसे पहले आपके दर्शकों को हमारी तरफ से जय हिंद है, नमस्कार है, और मैं कविता सुनाता हूँ। दो सौ रुपये की फीस में, दो सौ रुपये की फीस में बीपीएससी टॉप कराते हैं। पटना वाले खान सर मेरे मन को छू जाते हैं। पटना वाले खान सर मेरे मन को छू जाते हैं। इस कलयुग में सतयुग का, इस कलयुग में सतयुग का दर्शन उनमें हम पाते हैं। पटना वाले खान सर मेरे मन को छू जाते हैं। पटना वाले खान सर। 107 करोड़ का ऑफर, 107 करोड़ का ऑफर भला कौन ठुकराता है? बर्तन मांजने वाली को, बालू ढोने वाले को मुफ्त में कौन पढ़ाता है? इसीलिए रक्षाबंधन के दिन, इसलिए तो रक्षाबंधन के दिन गिनीज बुक तक जाते हैं पटना वाले खान सर, मेरे मन को छू जाते हैं पटना वाले खान सर। शिक्षा शैली का क्या कहना, शिक्षा शैली का क्या कहना, माँ सरस्वती के हैं गहना। भाई को बनाते पुलिस दरोगा, भाई को बनाते पुलिस दरोगा, डीएसपी बनती है बहना, डीएसपी बनती है बहना। यूपी से चलकर पटना में, यूपी से चलकर पटना में विद्या धन बरसाते हैं पटना वाले खान सर, मेरे मन को छू जाते हैं। उनके लिए खान सर काल हैं, उनके लिए खान सर काल हैं जो शिक्षा के दलाल हैं। बम फेंको या ट्रोल करो, बम फेंको या ट्रोल करो, खान सर बेमिसाल हैं। अपना घर दुश्मन भी, दुश्मन भी उनके नाम से ही, दुश्मन भी उनके नाम से ही अपने घर का खर्च चलाते हैं पटना वाले खान सर, मेरे मन को छू जाते हैं।
कब कब देखा आपने पहली बार पटना वाले खान सर को?
हमने बस अभी तक वीडियो में ही देखा, उनसे मुलाकात नहीं हुई है।
पहली बार उनका वीडियो कब देखा?
लगभग आज से लॉकडाउन के टाइम में। जी जी जी।
लॉकडाउन 2020 के वक्त में। क्या लगा आपको देखकर कि कौन इंसान है ये?
हमको तो लगा कि जैसे शुरू शुरू में बहुत सारे ऐसे वीडियो आते हैं जो आगे चलकर फ्रॉड हो जाते हैं, लेकिन अभी जाकर पता चला कि नहीं, खान सर वा, वाकई में खान सर है और मतलब एक शिक्षा के क्षेत्र में एक क्रांति लाने वाला उनका कदम है, इसमें कोई दो मत नहीं है।
हाँ। और खान सर को मतलब ये लिखे कब कविता आप?
अभी ये एक सप्ताह पहले में लिखा था जी, हमारे अंदर भाव आया कि हमको लिखना चाहिए।
हम्म
जब ये कपिल शर्मा शो में गए और उन्होंने बोला कि मैं बर्तन मांजने वाली ने ऐसे ऐसे जैसे आपने बताया, तो मैंने मैंने लिखा, मेरे अंदर ये भाव आया।
हाँ हाँ। हाँ। अच्छा अब बताइए फौजी कब बने आप?
फौजी बड़े हम 2003 में अक्टूबर में।
हम्म हम्म।
जी।
दो हज़ार तीन अक्टूबर में फौजी बन गए और अब आप सत्रह साल बाद रिटायर हो गए हैं।
जी। जी जी जो जी जी 2020 में मैं आ गया सेवानिवृत्त होकर के।
हाँ।
जी।
कौन से पद पे थे आप?
हम सिपाही थे सेना में और इस बीच में हम प्रधानमंत्री कार्यालय में भी रहे।
हम्म।
आपको जी हाँ, हम हम प्रधानमंत्री के वैज्ञानिक सलाहकार के साथ में थे।
अच्छा प्रधानमंत्री कार्यालय में रहे हैं? क्या करते थे वहाँ पे? अच्छा अच्छा।
जो जब कलाम साहब राष्ट्रपति बने तो वो जिस पद से गए वहाँ पे राष्ट्रपति बने और वो पद जो हासिल किए डॉक्टर आर चिदम्बरम साहब, उनके साथ हमको उनका सानिध्य प्राप्त हुआ मेरे को, दो साल तक हम उनके साथ रहे।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। अच्छा ये इनका किताब भी लिखा हुआ है जो हम चाहेंगे कि लोग देखें और इसके साथ साथ इनको बहुत सारा पुरस्कार मिला है।
जी। जी। जी।
हम फ्रेम से आउट हो गए थे, कोई बात नहीं है। ये किताब है मुरली का धुन।
जी।
मुरली का धुन एक सैनिक की गाथा। क्या लिखे हैं मुरली के धुन में अनुपम जी आप?
इसमें हम जैसे सेना का जो सैनिक का जीवन है एक जगह का नहीं होता है, तो हम जहाँ जहाँ गए और जो जो चीज़ हमने अनुभव किया इस संसार में, उन चीज़ों को अपने काव्य पाठ में वर्णित किया।
हम्म, हम्म।
जैसे मैंने एक छोटी सी चीज़ लिखी थी कि हे प्रभु ये तेरी कैसी दुनिया, हे प्रभु ये तेरी कैसी दुनिया, कैसे ये दुनिया वाले हैं, रंग रूप से भोले भाले दिल के बड़े ही काले हैं, है ना।
हाँ। हाँ। हाँ।
उसके बाद लिखा कि घर भी छूटा गांव भी छूटा, घर भी छूटा गांव भी छूटा, छूटा अपना देश रे, पैसे खातिर ओ राही क्यों भटके तू परदेश रे, है ना।
हाँ। हाँ।
ऐसी ऐसी कविताएं जो लिखी हैं।
हाँ, और एक दूसरा एक और किताब है, इसमें है काव्य अनंता, बहुत सारा काव्य है इसमें।
जी। जी। जी।
इसमें भी बहुत सारी कविताएं मैं आपको दिखा सकता हूँ। इसमें हर प्रकार की बात,
हम्म।
ये जैसे लिखा हुआ है कि मुझे नहीं चाहिए वैसा प्यार, बिकते हैं जो बीच बाजार, सुख में तो अमृत बन रहते, दुख में बन जाते विषधार।
हाँ।
तो जो आजकल का समाज है, जैसा जिस प्रकार की बातें हो रही हैं, चाहे जैसा लोगों की भूमिका है, तो इस प्रकार की मैंने जो अध्ययन किया उसको मैंने इसमें अपनी
हम्म। हम्म। प्रधानमंत्री के जो प्राइवेट सेक्रेटरी हैं राजीव टोपनो जी, उन्होंने उनको पत्र भेजा है और यहाँ पे लिखा है कि प्रिय श्री अनुपम, प्रधानमंत्री जी को आपका 23 जून 2014 का पत्र प्राप्त हुआ। आपके द्वारा भेंट स्वरूप पुस्तक भेजने के लिए वे आपको धन्यवाद देते हैं। मंगल कामनाओं सहित भवदीय राजीव टोपनो, श्री अनुपम पुत्र श्री दूध, श्री अनुपम पुत्र श्री दूधनाथ सिंह, ग्राम मधवापुर, पोस्ट छितौली, जिला सिवान।
सिवान। जी जी हाँ, हम सोचे कि हमने लिखा है और प्रधानमंत्री मोदी जी से उस समय, और वो सैनिकों के प्रति काफ़ी उदार व्यक्तित्व रखते हैं और उसके महत्व को समझते हैं, तो इसलिए मैंने भेजा उनके पास।
तो ये किताब आप प्रधानमंत्री को भेज दिए, क्या सोच के भेजे? हाँ। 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 और उसके रिप्लाई आया तो मजा आ गया होगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा कि जी कि, कि चलो कोई तो ऐसा है जो देश का सबसे प्रधान जो है वो हमको अगर लेटर भेजे तो ये वाकई में गौरवान्वित होने वाली बात है।
चलिए, ये अनुपम जी थे। बाकी खान सर पर लिखी इनकी कविता आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।